नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Naveen gk gs channel पे। अगर आप बिहार iti कर रहे हैं तो आपको जो है कौन सा trade लेना चाहिए जिसका ज़्यादा जॉब में वैकेंसी रहता है, तो आज देख लीजिए इस वीडियो में। अगर bihar iti में आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो bihar iti में बेस्ट टॉप जो है चौदह trade, और भी कई trade हैं लेकिन ये जो है top चौदह trade है जिसका जॉब में ज़्यादा प्रेफरेंस रहता है, जिसमें आपको जो है एडमिशन लेना चाहिए। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mop-up counselling के बाद जो है क्या करना होगा। कई स्टूडेंट का कमेंट आ रहा है जो सर इतना रैंक है मेरा होगा या नहीं होगा, उन लोगों को जो है क्या करना पड़ेगा आगे एडमिशन लेने के लिए। तो ये सभी चीज़ जा, जानने वाले हैं। और mop-up counselling के बाद क्या करना होगा ये लास्ट में हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखने वाले हैं जो कौन सा trade में आपको जो है एडमिशन लेना चाहिए जिससे कि आपको आगे चल कर के ज़्यादा कामयाब हो सके trade. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब इसलिए कर दीजिएगा फ्रेंड जिससे कि आने वाला वीडियो का अपडेट आपको तुरंत मिलता रहे, और बेल आइकन दबा दीजिएगा जिससे कि आपका छूटे ना, कोई भी वीडियो मिस ना हो, और हमसे जुड़े रहिए पल पल की अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। तो आप देख लीजिए इस वीडियो में जो है ये trade जो है trade का विवरण यानी कि डिटेल trade. तो आप इसमें देख सकते हैं निर्धारित trade जो है किस किस trade में जो है ज़्यादा डिमांड रहता है। तो चलिए वीडियो में देख लेते हैं। फर्स्ट नंबर में आपका फीटर। फीटर जो होता है दो साल का होता है और ये trade का ज़्यादा डिमांड रहता है। उसके बाद जो है इलेक्ट्रीशियन का है, ठीक है, और टर्नर का भी रहता है डिमांड, लेकिन ये दोनों trade का जो है आपका ज़्यादा डिमांड रहता है, फीटर का और इलेक्ट्रीशियन का। तीन नंबर में देख लिया, उसके बाद फोर्थ में देख लेते हैं जो है आपका वेल्डर। वेल्डर का भी ज़्यादा डिमांड रहता है किसी भी क्षेत्र में, ठीक है। उसके बाद चलिए देख लेते हैं, उसके बाद देख लेते हैं फाइव नंबर में आपका आ जाएगा जो है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, ठीक है। फाइव नंबर में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक आप देख सकते हैं। उसके बाद सिक्स नंबर में आप देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक। ये सभी जो है दो साल का होता है कोर्स, आप ध्यान रखेंगे। और ये जो है आपका देख सकते हैं रेफ्रिज, ये भी जो है आपका ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है, प्रशीतन एवं एसी मैकेनिक, ठीक है, ये भी इसका भी ज़्यादा डिमांड रहता है। उसके बाद आप देख सकते हैं कारपेंटर हो गया, आठ नंबर में कारपेंटर। उसके बाद नौ नंबर में आप देख सकते हैं प्लम्बर। उसके बाद दस नंबर में देख सकते हैं वायरमैन का, इसका भी ज़्यादा डिमांड आगे चल के आने वाला है और अभी भी डिमांड है इसका वायरमैन का, जो कि वायरिंग के काम में आता है। उसके बाद आप देख सकते हैं मैकेनिकल डीजल, यानी कि ये जो है डीजल मैकेनिक, ये भी ज़्यादा डिमांड रहता है, ये सभी ट्रेड का जो है। उसके बाद चलिए देख लेते हैं कौन सा ट्रेड का ज़्यादा डिमांड रहता है। उसके बाद आप देख लीजिए बारह नंबर में दिया गया है मैकेनिस्ट का। उसके बाद आप देख सकते हैं पेंटर का, यानी कि पेंट वगैरह करने के यूज़ में आता है, ये सभी सिखाया जाएगा आपको, जो भी कॉलेज में एडमिशन होगा इससे रिलेटेड एजुकेशन दिया जाएगा आपको। उसके बाद जो है आप देख सकते हैं ड्राफ्टमैन का जो है मैकेनिकल का है। तो ये सभी ट्रेड जो है आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये जब भी आपका एडमिशन हो आईटीआई में, गवर्नमेंट आईटीआई में, तो आप जो है इसी सभी ट्रेड को लेना चाहिए आपको। और ये सभी ट्रेड जो है एनसीवीटी लेना चाहिए, एनसीवीटी आपको जो है लेना चाहिए, जिससे कि ज़्यादा स्कोप रहता है, जॉब प्रेफरेंस इसमें ज़्यादा रहता है। और S S S C V T जो होता है स्टेट लेवल पे होता है और एन सी वी टी जो है होता है नेशनल लेवल पे होता है। और ये ट्रेड का जो है ज़्यादा डिमांड होता है। तो चलिए आप देख लिए इसी सभी ट्रेड में जो है आपको एडमिशन लेना चाहिए, ठीक है। आप ध्यान रखिएगा एडमिशन लेते वक्त जो है आपको चॉइस कीजिएगा ये इसी से रिलेटेड जो भी ट्रेड हो आपका, एक साल का हो या दो साल का हो, लेकिन आपको इसी सब ट्रेड में एडमिशन लेना चाहिए। तो आप बात करने वाले हैं जो सभी स्टूडेंट का जो जिनका जो है mop-up counselling सबमिट कर दिए हैं तो उनको क्या करना चाहिए और कितना रैंक है तो उनको जो है क्या करना चाहिए, तो चलिए देखते हैं। और जिन कैंडिडेट का अभी जितना सबमिट कर दिए हैं Willingness सबमिट करने के बाद जो आपको वेट करना चाहिए, जो है आपको 20 तारीख तक counselling चलेगा। उसके बाद जो है 22 तारीख को लिस्ट जारी किया जाएगा, उसमें आप अपना रोल नंबर देख सकते हैं, उसका तिथि मेंशन रहेगा जो आपको किस तारीख को जो है पटना जा कर के counselling कराना है ऑफलाइन। और आप सभी डॉक्यूमेंट के साथ जाइएगा पटना, जिससे कि आपको परेशानियां ना हो। और इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है, आप उसको स्पष्ट रूप से देख के और सभी डॉक्यूमेंट ले करके जाइएगा। अगर कोई डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं भी है तो भी आप ज़रूर जाइएगा counselling के लिए। अगर C L C, S L C या जो भी कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप ज़रूर जाइएगा, जिससे कि आपका वहाँ counselling हो सके। और उसके बाद जो है अगर नहीं है डॉक्यूमेंट तो समय दिया जाता है, आप अप्लीकेशन दे करके नाम लिखा सकता है, यानी कि आपका एडमिशन हो सकता है। तो इसलिए जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है अवेलेबल, वो सभी डॉक्यूमेंट लेकर के जाइएगा। जो नहीं है उसके लिए भी चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, counselling में ज़रूर जाइएगा और इस बार मौका मत गंवाइएगा। और जो भी ट्रेड आपको लेना है तो ये इसी सब ट्रेड से रिलेटेड ले लीजिएगा।
और पल पल की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जब भी कोई नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो सबसे पहले आपको बताया जाएगा, जिससे कि आपको कोई चीज़ मिस ना हो और मिसिंग ना हो। अगर चैनल पे पहली बार आते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको हेल्प मिल सके, आपका मिस्टेक ना हो। कई स्टूडेंट बाद में देखते हैं तो उनको पता नहीं चल पाता है, इसलिए कह रहा हूँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको अपडेट मिलता रहेगा। तो चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much watching this video. जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you, thank you so much.